आप सभी कक्षा 9 के छात्रों का स्वागत है। तो छात्रों, आज की इस वीडियो में हम आपको कक्षा 9वीं जो आपका सब्जेक्ट english है उसके half yearly exam 2022-23 यानी अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23 जो कि आपके 1 दिसंबर को होने वाली है, उसके लिए आपको एक ऐसा पेपर बताने वाले हैं विथ कंप्लीट सॉल्यूशन, जो कि छात्रों 70 टू 90% चांस रखता है कि आपको 1 दिसंबर के दिन सेम टू सेम यही का यही पेपर देखने को मिल जाए। और यदि सेम टू सेम देखने को नहीं भी मिलता है तब भी छात्रों आपके 80 टू 90% क्वेश्चन इसी से फंसने वाले हैं। तो छात्रों वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, इस पेपर को पूरा का पूरा अच्छे से तैयार कीजिएगा, ठीक है। अभी करते हैं वीडियो को स्टार्ट। यहाँ पर आप देख सकते हो आपका half yearly exam 2022-23 class 9th subject english। सबसे पहले है आपका यहाँ पर सेक्शन ए है ना, रीडिंग का। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 आपका आया हुआ है, read the passage carefully and answer the question given below. मतलब यहाँ पर आपको एक पैसेज दिया गया है, इसे आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है और जो क्वेश्चन दिए गए हैं उनका उत्तर देना है। तो छात्रों, we are living in the age of science, science के बारे में ये आपका एक क्या है पैसेज है, इसे आप अच्छे से पढ़ लीजिए। इसके क्वेश्चन आंसर देखते हैं तो आपका पहला क्वेश्चन है, the scientific invention began after the industrial revolution of, है ना। तो चार ऑप्शन है यहाँ पर आपके लिए। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर आएगा फर्स्ट वाले में वो आपको टिक करना है 7089, ठीक है। तो the scientific invention began after the industrial revolution of 1789, यहाँ पर भी आप देख सकते हो लिखा है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ऑफ 1789, है ना। आपको पैसेज में उत्तर मिल जाएंगे सारे के सारे। दूसरा क्वेश्चन है, the cabin for the pilot is called a. तो जो कैबिन होता है पायलट के लिए, है ना, उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर आपका उत्तर आ जाएगा डी, चैम्बर। पैसेज से भी आप मिला सकते हो, आपको यही उत्तर मिलेगा, है ना। तीसरा क्वेश्चन है, an aeroplane has an engine that is worked by why. तो यहाँ पर आपका उत्तर आएगा क्या, ऑप्शन नंबर आपका जो राइट है थर्ड वाले में वो है ए, पेट्रोल, पेट्रोल, ठीक है। मतलब एक एरोप्लेन का जो इंजन है, एरोप्लेन का, हवाई जहाज का इंजन, वो किससे चलता है? तो किससे? पेट्रोल से। इसके बाद है आपका next question fourth, which is the following, which of the following is the fastest means of transport. इनमें से कौन सा फास्टेस्ट है ट्रांसपोर्ट के लिए, आने जाने के लिए? तो आपको उत्तर हो जाएगा डी, एरोप्लेन। फिर है we are living in the, तो इन द कहाँ रह रहे हैं, in the age of science. तो आपका यहाँ पर उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट, ठीक है।
इसके बाद आपका सेकेंड क्वेश्चन है read the passage carefully and answer the question given below. तो यहाँ पर आपको एक पैसेज है मैरी क्यूरी के बारे में, आपको इस पैसेज को बहुत अच्छे से पढ़ना है और कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं उनका आंसर करना है। तो छात्र आप पैसेज को पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन आंसर देखें तो आपका पहला क्वेश्चन है where did Marie earn her masters degree from. तो मैरी जो थी उसने कब अपनी मास्टर डिग्री ली और कहाँ से ली। तो यहाँ पर आपको जो उत्तर आएगा, पहले का उत्तर वो है बी, आ यूनिवर्सिटी इन सूरबॉन। यहाँ पर आप चेक करोगे तो भी आपको आंसर मिल जाएगा। सेकेंड है what was Mary's father. Mary's के फादर कौन थे? ये डॉक्टर थे, इंजीनियर थे, प्रोफेसर थे और साइंटिस्ट थे। तो पैसेज के अनुसार आपका जो उत्तर आएगा वो आएगा सी, आ प्रोफेसर। फिर है Marie fill in the blank left Poland and travel to French to enter the Sorbonne. तो मैरी थर्ड वाले में आपका आएगा सी, सी नंबर का आंसर यानी कि बोल्डली लेफ्ट पोलैंड, ठीक है। और फिर Marie Curie's decorate was doctorate, sorry Marie Curie's doctorate was in which academic discipline? Cancer studies, radiation chemistry, medicine, physics. Marie Curie doctorate में कौन से सब्जेक्ट से पढ़ रही थी? तो यहाँ पर आपका फोर्थ में उत्तर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर आपका डी, फिजिक्स से पढ़ रही थी, है ना, भौतिक शास्त्र से। इसके बाद पांचवा है write the noun form of the word discovery, यानी आपको डिस्कवरी का नाउन फॉर्म लिखना है। तो छात्रों यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? आपका आंसर हो जाएगा डिस्कवरी, यानी कि डिस्कवर लिखना है सेम टू सेम, और फिर उसके बाद ई आर के बाद बाय और लगा देना है, ठीक है, आर के बाद बाय और, आपका ये नाउन फॉर्म हो जाएगा। इसके बाद सेक्शन बी है, यहाँ पर आपका राइटिंग स्किल्स है। क्वेश्चन है read the following passage and make notes on it and also give a suitable title to it. तो आपको यहाँ पर एक पैसेज दिया गया है, इस पैसेज को आपको छात्रों बहुत अच्छे से पढ़ लेना है और पढ़ने के बाद आपको एक सुटेबल टाइटल देना है, ठीक है, सुटेबल टाइटल देना है और क्या करना है, नोट्स बनाने हैं, है ना। जैसे आप बनाते हो नोट्स समरी, तो यहाँ पर आपको बस एक काम करना है, समरी नहीं बनानी है, बाकी टाइटल देना है, नोट्स बनाने हैं, तो आप इसका बना के देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है you are Nishi Kaurav studying in government higher girls higher secondary school Morena, write an application to your principal for school leaving certificate. तो आपको सिंपली एक स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट का याद कर लेना है, ये आपका आ सकता है, है ना, बहुत ज़्यादा चांस रखता है। और साथ ही साथ छात्रों आप एक काम और कीजिएगा, मान लो ये नहीं आता है तो आप बुक बैंक का अच्छे से याद कर लो, क्योंकि ये भी हर साल आपको फंसता है 9th में। कौन सा याद कर लो, बुक बैंक का। बुक बैंक के बाद आपको बस एक और याद करना है जो कि सेम टू सेम है, बस आपको वहाँ पर एस एल सी की जगह यानी स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट की जगह टी सी लिख देना है। दोनों का सेम ही है, ये भी सेम है, टी सी का भी सेम है, बस नाम चेंज हो जाते हैं, ठीक है। इसकी जगह ये लिख जाएगा टी सी। ये आपको तीन याद कर लेने हैं, है ना। ये आप तीन याद कर लोगे तो ये तो आपका अथवा में रहेगा लेटर, इसे करो या ना करो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर लेटर भी एक बार तैयार कर लेना है। लेटर क्या है, you are R Parihar residing at Nehru colony Dewas, Write a letter to your father requesting him to send you 500 for purchasing some book. आपके पिताजी से आपको 500 मंगाना है बुक खरीदने के लिए। आप आरव परिहार हो तो इसका भी आप याद कर लेना, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन है write an essay on any one of the following topics in 150 word. तो आपको एक निबंध लिखना है इन चार टॉपिक में से किसी एक पर 150 वर्ड में। तो आप वंडर ऑफ साइंस का अच्छे से याद कर लेना। इसके बाद छात्रों यहाँ पर आपको देखो एक चित्र दिया गया है, है ना, तो ये चित्र आपको चित्र को देख के कुछ पॉइंट लिखने हैं, है ना, तो इसका आप देख लीजिएगा। आ, इसके बाद देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि सेक्शन सी है ग्रामर, क्वेश्चन नंबर 7 है यहाँ पर fill in the blank choosing the correct alternative given in the bracket. तो आपको यानी 5 करने हैं, अल्टरनेटिव चूज करने हैं। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं, चूज करके आपको सही को लिखना है। तो पहला है fill in the blank sun rises in the east. तो देखो सन एक ग्रह है, प्लानेट है और प्लस फेमस है। तो फेमस चीज़ में और हमेशा प्लानेट में, कोई भी प्लानेट हो, अर्थ हो, मून हो, है ना, मंगल हो, कोई भी प्लानेट हो, वहाँ पर आपका द आता है। तो यहाँ पर आपका द आ जाएगा। I did not buy mangoes, तो जहाँ पर भी आपका did not हो, नेगेटिव हो, नॉट मतलब नेगेटिव, वहाँ पर आपका हमेशा एनी आता है। तो क्या आ जाएगा यहाँ पर any. I did not buy any mangoes. He is engineer, तो ये क्या है, बबल है, तो यहाँ पर क्या जाएगा, ही इज़ एन इंजीनियर। फिर B fill in the blank to watch the movie yesterday, तो देखो यस्टरडे है यानी कि क्या है, पास्ट फॉर्म है ना, बीता हुआ भूतकाल की बात है। तो यहाँ पर आपको कौन सी आएगी, वर्ब की सेकेंड फॉर्म, तो यानी we want went to watch the movie yesterday. फिर है there is not fill in the blank water in the pool, तो there is, uh, not much water in the pool. They fill in the blank completed their work, तो दे आपका यहाँ पर जब सिंगुल, uh, बहुत सारे हों तो क्या आता है, यहाँ पर हैव आता है, they have completed their work. फिर आपका छात्रों do as directed आपको यानी 5 करने हैं, तो आपको 6 के 6 याद कर लेना है, है ना, 6 में से कोई भी आपके 4 या 5 तो फंस ही जाएंगे। पहला है आपको यहाँ पर क्या करना है, रीअरेंज करना है, है ना, आगे पीछे वर्ड है ना, आपको सही क्रम में लिखना है। तो यहाँ पर आपका पहले आएगा can, second में आएगा you, third में आएगा give me your pen, can you give me your pen, क्या आप मुझे अपना पेन दे सकते हो। Second he worked very hard he could not pass the exam. इसमें आपको क्या करना है छात्रों, कंबाइन करना है सेंटेंस को बट का यूज़ करके। तो आपको यहाँ पर जहाँ फुल स्टॉप लगा है बस फुल स्टॉप को हटा देना है, वहाँ पर बट लिख देना है। He worked very hard but he could not pass the exam, ठीक है, ये लिख देना है, आपका आंसर हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट। बस आप जब फुल स्टॉप हटाओगे बट लिखोगे तो बट के बाद जो ही है ना, ही में बस आप एच कैपिटल मत लिखना, एच स्मॉल लेटर में लिखना, ठीक है, स्मॉल लेटर में, क्योंकि फुल स्टॉप के बाद लगाते हैं हम बड़ा, पर यहाँ पर फुल स्टॉप तो हटा दिए तो छोटा लेटर आ जाएगा। इसके बाद थर्ड अंकित प्लेड हॉकी, इसको आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में बदलना है, यानी कि सामान्य वर्तमान काल में। तो यहाँ पर आपके यहाँ पर जो प्लेड है, बस अंकित प्लेड हॉकी की जगह आ जाएगा अंकित प्लेस, ठीक है, अंकित plays hockey, ये आपको उत्तर आ जाएगा। फिर है Rohan speak English, change the sentence into negative. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, नेगेटिव में चेंज करना है। तो आपको क्या करना चाहते हो, simply Rohan does not, Rohan does not speaks English. फिर है they walked in the dark, change into past continuous tense. तो यहाँ पर आपको फिफ्थ में क्या आ जाएगा आंसर, दे वर, दे के बाद आपको लिखना है वर, ठीक है, they were walked, walking, walked जो लिखा है वॉक हटा के आपको लिखना है walking, they were walking in the dark, they were walking in the dark, ये आपका उत्तर हो जाएगा। फिर छात्रों सेक्शन सी आपका लिटरेचर, जिसमें आपको नौवां क्वेश्चन है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। इसमें फर्स्ट है where did Tommy find the book, यानी टॉमी अपनी बुक कहाँ ढूंढता है, है ना, in library, in my, in his house, in Maggie's house, in his friend house, है ना। तो यहाँ पर आपका जो भी राइट आंसर है आपको कमेंट करना है, और यहाँ पर I think इसका आंसर आप एक बार देख लीजिएगा। वैसे यहाँ पर, आ, आप आंसर चेक कर लो, है ना। सेकेंड क्वेश्चन है यहाँ पर we can make friend with wind if we are.
यहाँ पर आपका सेकेंड में आंसर आएगा डी, यानी कि स्ट्रॉन्ग। और फिर थर्ड है what did the grandmother gift to Kezia when she was sewing. तो यहाँ पर आपका जो थर्ड में आएगा when she was sewing, answer आपका क्या आएगा, केजिया क्या कर रही थी कि अपनी दादी के साथ, तो आंसर आएगा ए, अ क्लीन हैंकी, ठीक है। और फर्स्ट वाले में है where did Tommy find the book, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा इन मैगी's हाउस, मैगी के मार्जी, सॉरी इन मार्जी's हाउस, तो मार्जी's के हाउस में उसने अपनी बुक को ढूंढा था। इसके बाद हमने सेकेंड देख लिया, थर्ड देख लिया, फोर्थ है who was, who is the author of the lesson my childhood, यानी कि मेरा बचपन के लेखक कौन थे। तो यहाँ पर आपका आंसर है ए, ये क्या, ए पी जे अब्दुल कलाम। इसके बाद छात्रों आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फिफ्थ वाला, what did Evelyn want to spread through her music, यानी एवलिन अपने म्यूजिक की तरह क्या फैलाना चाहती थी, क्या क्या बताना चाहती थी। तो पांचवी में उत्तर क्या आएगा आपका A, message of love, peace and happiness. फिर है आपका six, what is a bliss for the poet in the poem rain on the roof. तो on rain on the roof आपकी ब्लिस क्या है, तो आपका सिक्स में आंसर है D, lying on the bed in a joyful mood. इसके बाद दसवां है read the following extract and answer the question given below. तो एक्सट्रैक्ट आप पढ़ लो, आइंस्टाइन के बारे में है। क्वेश्चन आंसर देखते हैं। What was a, what was age did Einstein not learn to speak. तो यहाँ पर आपका आंसर है टू एंड हाफ ईयर, ठीक है, क्या है टू एंड हाफ ईयर, यहाँ पर आप देख भी सकते हो, है ना, टू एंड हाफ ईयर। इसके बाद छात्रों what did Albert's classmate call him, Albert के आज दोस्तों से क्या कहते थे? तो यहाँ पर आपका सेकेंड में आंसर किया जाएगा सी, ब्रदर बोरिंग। फिर है third, what was Einstein love to play with? तो यहाँ पर आपका थर्ड में आएगा आइंस्टाइन किसी से खेलना पसंद करते थे, है ना। तो थर्ड में आपको उत्तर किया जाएगा ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर आपका बी, प्लास्टिक टॉय। इसके बाद छात्रों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो यहाँ पर छात्रों आपका जो थर्ड वाला क्वेश्चन है, यहाँ पर आपका जो राइट आंसर है सी है। तो छात्रों यहाँ पर जो थर्ड क्वेश्चन है, what did Einstein love to play with, यहाँ पर आपका आंसर आप रिकरेक्ट कर लो, आपका यहाँ पर आंसर है राइट बी, यानी मैकेनिकल टॉयज। इसके बाद सेक्शन बी है, यहाँ पर आपको फिर से एक्सट्रैक्ट दिया गया है, तो इस एक्सट्रैक्ट का आप अच्छे से पढ़ लो। क्वेश्चन आंसर देखें तो आपको फर्स्ट क्वेश्चन है from which poem the above extract has been taken, तो आपको फर्स्ट में आंसर आएगा यहाँ पर द रोड नॉट टेकन। फिर है the opposite of the word bliss is, तो ब्लिस का अपोजिट क्या हो जाएगा, कर्स। इसके बाद है where do the shadows hover, तो यहाँ पर आपका थर्ड में आंसर क्या जाएगा बी, ऑन स्टेरी स्फेयर्स। इसके बाद छात्रों आपके ये तो नॉर्मल क्वेश्चन थे, नॉर्मली आपके इंपॉर्टेंट हैं, बट आपके जो 90% आने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो अभी यहाँ पर से स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है। तो आप इन्हें बहुत अच्छे से ध्यान से सारे के सारे क्वेश्चन आंसर पढ़िएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले 11वां क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है what is the Telebook. Second है where did Bismillah Khan get his big break. Third है who were the people in Kezia families. Fourth है why did Einstein write a letter to Franklin Roosevelt. Fifth है where was Abdul Kalam house. Six है how did Abdul Kalam earn his first wages. Seventh है what did Margie write in the her diary, ठीक है। तो यहाँ पर कितने क्वेश्चन, टोटल 6 क्वेश्चन है और एक सेवन्थ क्वेश्चन है। आपको इन सातों के सातों को बहुत अच्छे से तैयार कर लेना है। देन छात्रों आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन है, answer the following question in about 30 words. तो यहाँ पर आपको एन टू करने हैं। तो यहाँ पर आपको जो फर्स्ट क्वेश्चन है what should be do to make friends with the wind. Second है where does the traveller find himself. And third है what is the single major memory that comes to the poet. तो यहाँ पर आपको छात्र को तीनों के तीनों आंसर याद कर लेने हैं। देन थर्टीन क्वेश्चन है answer the following question in about 30 word, यानी कि इन क्वेश्चन के आपको उत्तर देना है कितने वर्ड में, 30 वर्ड में। तो आपको तीनों के तीनों तैयार करने हैं। होपफुली आपको तीनों के तीनों सेम टू सेम देखने को मिल जाएंगे, है ना। तीनों के तीनों आंसर क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिलेंगे, तो आप तीनों के तीनों तैयार कर लो। फर्स्ट है in the fair the child wants many things, what are they. What are the two strange things the guru and his disciple find in the kingdom of fools. Third, why does the happy prince send a ruby for the seamstress, ठीक है। देन फोर्टीन्थ क्वेश्चन है आपका answer the following question in about 70 words. First है how does Tommy describe the old kind of school. Second है why does the world remember Einstein as a world citizen. और थर्ड है why did Abdul Kalam want to leave Rameswaram. What did his father say to this. What do you think his word mean. So guys आपके ये जो क्वेश्चन है छात्रों आपको सेम टू सेम देखने को मिलने वाले हैं, तो आप इन्हें बहुत अच्छे से तैयार कीजिएगा, ठीक है। और फिफ्टींथ क्वेश्चन है, इसके बाद आपका इसमें आपको फिफ्टींथ में सिर्फ एक ही क्वेश्चन है और दूसरा अथवा में है, तो ये आपका मेन क्वेश्चन हो गया और ये आपका और वाला क्वेश्चन हो गया। आपको दोनों को ही तैयार करने हैं क्योंकि आपको 90% में कोई एक दो, दो में से कोई एक फंस ही जाएगा, है ना। तो आपका है write the central idea of the poem rain of the roof, और इसके अथवा में है what are the things the wind does in the poem, what does the poet say to the wind god god Venus. Sixteenth है what are the guru's words of wisdom, when does the disciple remember them. और इसके बाद है what are the precious things mentioned in the story the happy prince, why are they precious. So guys हमने आपके इस पेपर के सारे सारे क्वेश्चन देख लिए हैं, सिक्सटीन क्वेश्चन, और आपको अधिकांश के उत्तर भी बता दिए हैं। नेक्स्ट पार्ट में आपको इन क्वेश्चन के आंसर बता देंगे जो कि आपके बचे हुए हैं बड़े वाले। जब तक कि आपके लिए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, जितने फ्रेंड हों उन्हें भी शेयर करना जिससे उनकी भी हेल्प हो। तो अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक के लिए धन्यवाद।